अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की बहुत ही यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स में से पहली टिप जो है वो धनिए को स्टोर करने से रिलेटेड है। अगर हम इसको अच्छे तरीके से स्टोर नहीं करेंगे तो कुछ ही देर बाद ये मुरझा भी जाएगा और इसकी शक्ल जो है वो भी ऐसी फ्रेश नहीं रहेगी जिस तरह की अब है। मेरे पास ये दो बंचेस फ्रेश धनिए के हैं, एक को मैंने फ्रीज़ करना है और एक को मैंने फ्रिज में स्टोर करना है। तो इसके लिए सबसे पहले तो मैंने एक बास्केट ली है, ये इस तरह की, ये बास्केट भी बहुत ही स्पेस सेविंग है। इस तरह से ये क्लोज़ भी हो जाती है और बहुत ही कम जगह में ये रखी भी जा सकती है। इसका होल भी बना हुआ है, हैंग इजीली कर सकते हैं और कॉर्ड भी डली हुई है, उसके साथ भी हैंग किया जा सकता है। तो इस तरह के गैजेट्स जो हैं बहुत ही स्पेस सेविंग होते हैं और काम करने में हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल भी होते हैं। तो एक बंच जो है जिसको मैंने फ्रीज़र में फ्रीज़ करना है उसको पहले मैंने ओपन किया है और उसको मैं वॉश करूँगी। जिसको मैंने फ्रिज में रखना है उसको वॉश नहीं करना है, उसको उसी तरह से हम कट करेंगे। जस्ट जो फ्रीज़ करना है उसको वॉश किया है मैंने। ये देखिए, इसके साथ साथ ही देखते जाएंगे, अगर कोई सड़ा हुआ पत्ता होगा या बहुत ही मुरझाया हुआ पत्ता होगा तो उसको अलग कर देंगे, बाकी को हम वॉश करके इस तरह से रख देंगे। कुछ ही देर बाद जब इसका पानी खुश्क हो जाएगा तो फिर अब इसको दोबारा से चेक करके तो हम इसको कट कर लेंगे। यहाँ मैंने अच्छे से इसको चेक कर लिया है। ऊपर से थोड़ा सा हिस्सा काट के इसकी डंडियाँ जो बहुत ही मोटी हैं वो अलग कर देंगे। बाकी की डंडियाँ नहीं काटनी क्योंकि धनिए की जो अच्छी सी महक और खुशबू होती है वो इसकी डंडियों में ही होती है। आमतौर पर डंडियाँ उतार दी जाती हैं और सिर्फ पत्तों को स्टोर किया जाता है, जिससे खुशबू बहुत कम हो जाती है। ज़्यादा खुशबू जो है वो इसकी डंडी में ही होती है। इसको अच्छी तरह से बारीक बारीक हमने कट कर लेना है। ये देखिए, जिस तरह से भी आप करना चाहें, धनिया बारीक ही अच्छा लगता है क्योंकि अक्सर जब हम शोरबे वाले सालन में डालते हैं तो ऊपर ये बारीक बारीक ही अच्छा लगता है। अगर बड़ा और मोटा कटा हुआ होगा तो वो ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। यहाँ पे मैंने एक बंच जो है वो तकरीबन पूरा ही काट लिया है। और इस तरह के प्लास्टिक के बॉक्सेस हमारे पास होते हैं, ना भी स्पेशल इस पर्पज़ के लिए लिए हुए बॉक्सेस हों तो हम अपनी जो अदर पर्पज़ के लिए हमारे घर में टिफ़िन लंच बॉक्सेस वगैरह एक्स्ट्रा में होते हैं उनको भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने इसी तरह से रख दिया है, कोई इसके ऊपर पेपर वगैरह रैप करने की, टिश्यू लगाने की ज़रूरत नहीं है। अब ये दूसरे बंच की तरफ आते हैं। इसको मैंने वॉश नहीं किया, ये बिल्कुल उसी तरह से है जिस तरह से हम इसे लेके आए थे। इसको मैंने अच्छी तरह से चेक कर लिया है, मट्टी वगैरह इसको नहीं लगी हुई, ये बिल्कुल क्लीन है। आप देख सकते हैं ये फ्रेश भी है और साफ़ सुथरा भी है। अगर इस पे मट्टी वगैरह लगी हो तो आपने इसे टावल के ऊपर रख के अच्छी तरह से पोंछ लेना है। अगर आप इसको वॉश करेंगे तो वॉश करने के बाद आप इसको जितना भी ड्राई करें इसमें कुछ ना कुछ मॉइस्चर रह जाता है और फ्रिज में एक से दो दिन ही अगर ये पड़ा रहेगा तो उस मॉइस्चर से ये गल जाता है, इसका कलर भी चेंज हो जाता है और ये ब्लैक हो जाएगा, इसकी खुशबू भी ख़त्म हो जाएगी। तो इसको कोशिश करनी है कि इसको बिल्कुल वॉश ना करें और पानी भी ना लगने दें। अगर डर्ट डर्ट यानी मट्टी वगैरह हल्की फुल्की लगी हुई है तो वो पेपर टावल से या दूसरे टावल से खुश्क कर लें। अब ये मैंने एक और बॉक्स लिया है उसी टाइप का और उसके अंदर ये धनिया जो फ्रिज में मैंने स्टोर करना है वो भी इसी तरह से डाल लिया है। ये देखिए, इसको पानी नहीं लगने दिया। अब इसके ऊपर पेपर भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसी तरह से हम स्टोर कर लेंगे क्योंकि ये गीला नहीं है। ये एक बॉक्स फ्रीज़र के लिए वॉश करके और एक फ्रिज के लिए, ये दोनों बॉक्सेस अब ये पंद्रह दिन के लिए इजीली हम इसको स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में और फ्रीज़र वाला तो एक महीने तक आसानी से चल जाता है। ये देखिए, जब चाहें इसको यूज़ करें शोरबे वाले सालन पे स्पेशली और खुश्क सालन पे भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं। ये दूसरा बॉक्स मैं फ्रीज़र में रख रही हूँ। ये देखिए, इसको आप वन मंथ तक भी इसी तरह से ये फ्रेश रहेगा। वॉश हुआ हुआ है, निकालें और यूज़ करें, लेकिन जो फ्रिज में रखा है वो आपने वॉश करके तो फिर यूज़ करना है। तो चलिए दूसरी ट्रिक की तरफ चलते हैं। वो मेरी ट्रिक जो है वो शुगर को लेके है। जब हमने चीनी किसी भी जार में डाली होती है तो अक्सर वो जो उसके पीसेस से बन जाते हैं वो जमना शुरू हो जाती है, उसमें मॉइस्चर आ जाता है। ये भी आप देख सकते हैं, ये साइडों पे जम चुकी है और जब भी हमने इसको निकालना होता है तो काफ़ी प्रॉब्लम होती है, ज़ोर से निकालना पड़ता है। कभी-कभी इतनी ज़्यादा जम चुकी होती है कि वो निकलती भी नहीं है। तो इस मॉइस्चर को ख़त्म करने के लिए एक छोटी सी ट्रिक आपके साथ शेयर करती हूँ। पहले तो इस सारी शुगर को हमें निकालना पड़ेगा और इसे थोड़ी देर खुली हवा में रखेंगे ताकि इसमें जो मॉइस्चर आ चुका है वो उड़ जाए और इसके जो बड़े पीसेस बन चुके हैं उसको भी हम अच्छी तरह से मैश करके दोबारा शुगर की फॉर्म में ले आएंगे। ये जार खाली करूँगी पहले मैं। ये देखिए, बहुत बुरी तरह से इसके अंदर शुगर जो है वो जमी हुई है। अच्छी तरह से सारी शुगर निकाल लेंगे और जार को वॉश करके अच्छी तरह से ड्राई कर लेना है। कपड़े के साथ खुश्क करेंगे, फिर थोड़ी देर खुली हवा में रखेंगे ताकि इसके अंदर बिल्कुल भी मॉइस्चर ना रहे। सारी शुगर निकल आई है। अब हम ये पेपर टॉवल यूज़ करेंगे। आप चाहें तो अखबार भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पेपर की दो तीन तह आप यूज़ कर सकते हैं। इससे भी बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आता है। अगर जो भी कोई मॉइस्चर आएगा इसमें, ये पेपर जो है वो अब्जॉर्ब कर लेगा। इस तरह से रखेंगे पहले और फिर इसके ऊपर वो शुगर डाल देंगे।
अब इसके पीसेस नहीं बनेंगे और ये जमेंगी भी नहीं, सारा मॉइस्चर पेपर जज़ब कर लेगा। आपने इसको बस एयर टाइट करके रख देना है। अब ये जार हमारा रेडी है। इसकी लुक भी आप देख सकते हैं, ये कितने खूबसूरत लगते हैं। तो चलिए अगली ट्रिक की तरफ चलते हैं। अगली ट्रिक इस चिमटे को लेके है। हम इसे अक्सर कुकिंग में भी यूज़ करते हैं, पराठे वगैरह, रोटियां टर्न करने के लिए भी और कबाबों वगैरह के लिए भी यूज़ करते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा स्पेस ले लेता है और जब हम कोई और चीज़ उठाने लगते हैं तो ये हाथों में लगता है। इसके लिए ये मैंने जो बड़ा टिशू रोल, इसके ऊपर से टिशू ख़त्म हो गए थे, तो ये इसके अंदर जो ये गत्ते का रोल है ये मैं यूज़ कर रही हूँ, इसके अंदर मैंने डाल दिया है और ये इसको आप ऐसे इजीली रख सकते हैं कहीं भी, ये आपको डिस्टर्ब नहीं करेगा, आप इसे कैरी भी कर सकते हैं। तो चौथे नंबर पे ये जो ट्रिक है, ये अक्सर हमारी वॉशिंग मशीन में नीचे वाला हिस्सा इस तरह से ज़रा सा भी पाँव लगता है तो अलग होना शुरू हो जाता है। फ्रिज में भी ऐसे ही होता है, ये वाला नीचे का हिस्सा ज़रा सा भी टच करने से गिरना शुरू हो जाता है, तो फिर ये फिट ही नहीं होता। इसको जितना भी सेट करें, ज़रा सा आप इसे टच करेंगे तो ये गिर जाता है। इसको मैं टेप के साथ सेट कर रही हूँ। ट्रांसपेरेंट टेप ले ली है और टेप का आधा हिस्सा नीचे वाले हिस्से पे और आधा हिस्सा ऊपर के हिस्से पे लगा रही हूँ। ये देखिए, साइडों पे इसको थोड़ा थोड़ा फोल्ड कर देना है ताकि ये अच्छी तरह से टाइट हो जाए। ये खींच के हमने टेप लगा दी है और इसको हाथ से दबा के प्रेस कर देंगे ताकि इसकी जो ग्रिप है वो अच्छी सी हो जाए। कट कर देंगे। अगर साइड पे आप चाहें तो एक एक हल्की सी लेयर और भी लगा दें ताकि ये मज़बूत हो जाए और बार बार ना गिरे, क्योंकि यहाँ से आपने कोई भी फंक्शन वगैरह ऑपरेट नहीं करना, जस्ट इसकी सेटिंग ही ऐसी होती है। तो आप अगर अच्छी तरह से इसको बाइंड भी कर देंगे इसके साथ तो ये ठीक रहेगी।